हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए popcorn की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो शायद ही आपने कभी ट्राई किया होगा। ये मार्केट में भी नहीं मिलते और खाने में तो इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं कि बच्चे और बड़े इसे एक मिनट में चट कर जाएँगे। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल गरम कर लेंगे और इसमें आधा कप popcorn मैं डाल रही हूँ और इसे हिला लेंगे। popcorn पॉप होने लगे हैं, अब इसे ढक करके इसे पॉप होने देंगे। popcorn अच्छे से पॉप हो चुके हैं, चलिए इसको चेक कर लेते हैं। popcorn को अलग बर्तन में मैंने निकाल लिया है। यहाँ पर आधी कटोरी गर्म पानी में ले रही हूँ। अब मैंने लिया है इमली का टुकड़ा, इसमें से आधी इमली इस गर्म पानी में 10 मिनट के लिए सोख होने के लिए रख देंगे। इसे ढक देते हैं, 10 मिनट्स रेस्ट देंगे। 10 मिनट्स हो चुके हैं। 10 मिनट्स में इमली काफ़ी अच्छे से फूल गई है। अब हाथों से मसलते हुए इसका पूरा पल्प निकाल लेंगे। अब एक दूसरी कटोरी और छन्नी ले रही हूँ और जो पल्प हमने निकाला है इमली का उसको इसमें छान लेंगे ताकि इसके जो बीज वगैरह हैं इसके साथ ना जाएं। अब स्पून की हेल्प से पल्प को दबा दबा के निकाल लेंगे अच्छे से और जो बचेगा उसको डिस्कार्ड कर देंगे। यहाँ पर वापस से मैंने कढ़ाई गरम कर ली है और आधा कप चीनी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। चीनी को हिलाते हुए मेल्ट होने देंगे अच्छे से। चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है और देखिए चीनी बिल्कुल ही अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब स्टेज पे मैं इसमें एक पिंच बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। बेकिंग सोडा डालने से इसका कलर एकदम से चेंज हो गया है, बहुत ही चॉकलेटी कलर इसका आ गया है। इसमें ऐड कर देंगे होममेड मसाला, रोस्टेड जीरा, धनिया और ब्लैक सॉल्ट पीस करके मैंने रखा था, वो इसमें मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है popcorn का। और अब इसमें जो इमली का पल्प हमने बना करके रखा था उसे इसमें मिक्स कर देंगे और ऐसा करते वक्त गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा छींटे इसके उड़ेंगे। पल्प डालने से ये जो चीनी है वो जम गई है, लेकिन जब हम वापस से गैस को ऑन करेंगे और अच्छे से इसको मेल्ट कर लेंगे ताकि जो इमली का पल्प है वो चीनी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, जो चीनी है वो पल्प में अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं रखना है। पानी को हमको सुखा लेना है और गाढ़ा गाढ़ा सा कैरेमल हमें चाहिए। अब इस कैरेमल में हम popcorn को मिक्स कर देंगे और सभी popcorn को हम हिलाते हुए अच्छे से कैरेमल में कोट कर लेंगे। हमारे सारे popcorn अच्छे से कैरेमल में कोट हो चुके हैं। अब इसे जल्दी से एक प्लेट में निकाल देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाए और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन जाए। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं, खट्टी मीठे टेस्ट वाले popcorn आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसी नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को ऑन कर लीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you, thanks for watching.